Hello everyone, welcome to IFAS। अगर आप लोग IIT JAM mathematics exam को टारगेट दे रहे हो, आप लोग भी IIT JAM का एग्जाम देने वाले हो, तो आज के सेशन में आप लोगों के काम की बात करने वाले हैं। क्योंकि अगर आप किसी भी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो ना, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए हमें कितने मार्क्स लाने हैं, सो that आपको वहां पर एडमिशन मिल जाए। तो अगर आप लोग IIT JAM mathematics के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा अगर आप आईआईटीज में जाना चाहते हैं तो आप लोगों को कितने मार्क्स लाने होंगे। तो मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ क्या लेकर जुड़ा हूँ, पिछले नौ साल के मतलब 2016 से लेकर 2024 तक के सारे कट ऑफ लेकर आया हूँ, ताकि आपको पता चल सके कि भाई इस साल इतना कट ऑफ गया था, इतने स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए थे, किस आईआईटी ने पेपर सेट किया था। तो एक वहां से भी आपको आइडिया लग जाएगा, अच्छा इस आईआईटी ने पेपर सेट किया था तो इस बार का थोड़ा डिफिकल्ट था, इस आईआईटी ने मॉडरेट रखा है, इस आईआईटी ने सिंपल रखा है। और उसके साथ साथ कितने स्टूडेंट एग्जाम देते हैं ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ताकि आपको एक आइडिया लगे कि भाई एक सीट के लिए कितने स्टूडेंट का कंपटीशन आपके साथ होगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आ जाते हैं 2016 से मेरे पास डेटा है और 2024 तक है। अगर मैं इस साल की बात करूं 2024 में, तो आप लोग देख सकते हैं 14,116 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया था IIT JAM का। और जनरल के लिए कट ऑफ अगर आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा हुआ है इस बार के एग्जाम में 11.22 गया आउट ऑफ 100 मार्क्स। मतलब IIT JAM की हिस्ट्री में आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि इतना कम कट ऑफ गया है। जनरल कैटेगरी के लिए 11.22 मार्क्स गया है, ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए 10.09 मार्क्स गया है, एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए 5.61 मार्क्स गया है। तो 2020 का फोर का जो पेपर था उसे आईआईटी मद्रास ने सेट किया है। और आईआईटी मद्रास का ये ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि जब भी वो पेपर सेट करते हैं स्पेशली मैथमेटिक्स का, तो काफ़ी डिफिकल्ट बनाते हैं, इसलिए कट ऑफ इतना कम गया है। और 25 की अगर मैं बात करूँ तो आईआईटी दिल्ली एग्जाम कंडक्ट करने जा रहा है, तो यहाँ पर जरूरी नहीं कि कट ऑफ आपको ऐसे ही कम मिले, कट ऑफ यहाँ पर एवरेज रहेगा बाकी ईयर्स के कंपैरिजन में। अगर आप देखेंगे नॉर्मली आईआईटी दिल्ली क्या करता है, मॉडरेट पेपर सेट करता है। अगर मैं 2023 की बात करूँ तो 13,333 स्टूडेंट ने एग्जाम में पार्टिसिपेट किया था। जनरल के लिए कट ऑफ गया था 24.56, ईडब्ल्यूएस के लिए 22.1, एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए 12.28। अगर 2022 में बात करूँ तो 22.91 जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए आप देख सकते हैं 20.61, और अगर एससी एसटी पीडब्ल्यूडी की बात करें तो 11.46 गया था। आईआईटी रुड़की ने पेपर सेट किया था, उस समय दो बारह हजार सात सौ सोलह लोगों ने एग्जाम दिया था। 2021 में 13,186 स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया था। जनरल के लिए कट ऑफ था 24.91, ईडब्ल्यूएस के लिए 22.9, 22.22 और एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी के लिए 12.35 था। और 2020 में 14,734 स्टूडेंट ने एग्जाम में पार्टिसिपेट किया था। अब तक IIT JAM का सबसे ज़्यादा स्टूडेंट जिन्होंने पार्टिसिपेट जिस ईयर में किया था वो था 2020, कोविड से पहले। कोविड के बाद देखा गया कि थोड़ा सा नंबर ऑफ स्टूडेंट में कमी आई, बट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर कट ऑफ हाई गया था, 33.65 गया था, 30.29 है और 16.82 आईआईटी कानपुर ने पेपर सेट किया था। सिमिलरली आप 2019 का देख सकते हैं, 2018 है, 2016 है, 2017 है। तो 2016 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर देखिए नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे लोगों ने एग्जाम दिया था। जनरल के लिए कट ऑफ गया था 22.67, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए 24.9 गया था और एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के लिए आप देख सकते हैं 13.84 गया था। उस टाइम भी कट ऑफ मतलब बहुत हाई तो नहीं गया था, आईआईटी मद्रास ने ही पेपर सेट किया था, बस आईआईटी मद्रास ने 2024 का पेपर थोड़ा डिफिकल्ट सेट कर दिया है। बट ऐसा जरूरी नहीं कि हर बार पेपर डिफिकल्ट आएगा, बट आईआईटी का एक लेवल है, थोड़ा सा पेपर रहता है मॉडरेट लेवल पर। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं कट ऑफ की बात करूं, मैं एवरेज की बात करता हूं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए भाई इतने मार्क्स अगर आप लाते हो तो आपको आईआईटी में एडमिशन मिलेगा। तो सबसे पहली बात मैं यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ, एक कट ऑफ मार्क है। एक कट ऑफ मार्क लाना इस बात की गारंटी नहीं है कि आपको आईआईटी में एडमिशन मिलेगा। जो भी जिस भी कैटेगरी से आप आते हैं, जो आपका कट ऑफ है, कट ऑफ से 20 प्लस मार्क एक्स्ट्रा लाएंगे तो ही जाकर आपको आईआईटी में एडमिशन मिलेगा। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए दो हज़ार तेईस में जनरल के लिए कट ऑफ गया था 24.56, तो 24.56 मार्क्स लाने पर आपको आईआईटी में नहीं मिलेगा। इसमें 20 मार्क एक्स्ट्रा ऐड करिए, मतलब अगर आपके 45 मार्क्स रहे होते उस ईयर में तो जनरल कैटेगरी से तो आपको कोई ना कोई आईआईटी मिलता है। ऐसा नहीं कि आप टॉप के आईआईटी में जाओगे। अगर आप टॉप के आईआईटी में जाना चाहते हो तो एटलीस्ट आपका 50 प्लस होना चाहिए, जब कट ऑफ बहुत लो नहीं गया है उस केस में, ठीक है। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं बात कर लूँ तो जनरल के लिए कट ऑफ जो जाता है लगभग 25 मार्क्स जाता है जनरल के लिए क्वालिफाई करने के लिए। कट ऑफ अगर आप IIT JAM exam qualify करते हैं तो एडमिशन की गारंटी नहीं है, कट ऑफ से एटलीस्ट 20 मार्क आपका ज़्यादा होना चाहिए तो आपको आईआईटी मिलेगी। टॉप के आईआईटी में जाना है तो 50 प्लस मार्क आपके होने चाहिए, ठीक है। ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए 22 मार्क्स ऑन एन एवरेज कह सकते हो और यहाँ पर आप 13 मार्क्स पकड़ सकते हो एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए। अगर इतने मार्क्स आप लाते हैं तो आप IIT JAM exam क्रैक कर जाते हैं, मतलब एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं। बट आपको पता है आईआईटी में जाने के लिए आपका रैंक भी मैटर करता है। अगर मैं नंबर ऑफ सीट्स की बात करूं तो टोटल मैथमेटिक्स के लिए आईआईटीज में 700 प्लस सीट्स अवेलेबल हैं, 700 सीट्स अवेलेबल हैं, थोड़ा सा दो चार आगे पीछे हर बार होता रहता है। और लगभग 14,000 स्टूडेंट एग्जाम देते हैं। कितने स्टूडेंट एग्जाम देते हैं? 14,000। तो एक सीट के लिए 20 स्टूडेंट का फाइट होता है। मतलब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कंपटीशन उतना लेवल का नहीं है जैसे आईआईटी जेई में होता है। आईआईटी में जाने के लिए वहाँ पर 14-15 लाख स्टूडेंट एग्जाम देते हैं, यहाँ पर 14-15 हज़ार देते हैं। तो एक सीट के लिए 20 स्टूडेंट का फाइट होता है। तो यहाँ पर कंपटीशन बहुत कम है। मतलब IIT JAM exam के थ्रू अगर आईआईटी में जाना ज़्यादा आसान है as compare to IIT JEE. तो यहाँ से एक आपको आइडिया मिल गया होगा कि भाई ये तो था कट ऑफ। तो देखो अगर आपको आईआईटीज में एडमिशन लेना है, कोई भी आईआईटी में अगर आपको एडमिशन लेना है तो मान के चलिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं 45 मार्क्स तो एटलीस्ट होने चाहिए, ईडब्ल्यूएस या ओबीसी से हैं 42 होना चाहिए और यहाँ पर 33 मार्क्स आपके होने चाहिए। तो इस केस में आपको कोई ना कोई आईआईटी मिलेगी, कोई ना कोई आईआईटी मिलेगी, ऐसा नहीं कि टॉप के आईआईटी मिलेगी। अगर आप टॉप के आईआईटी में जाना चाहते हैं लाइक आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली या रुड़की है, कानपुर है, मद्रास है, गुवाहाटी है, तो उस केस में आपको कट ऑफ से 30 मार्क्स एक्स्ट्रा लाने होंगे, तो जाकर आप टॉप के आईआईटी में जाएंगे। अगर आप लोग IIT JAM exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो यहाँ से एक पिक्चर आप लोगों को क्लियर हो चुका है कि अगर आप आईआईटी में जाना चाहते हैं तो आपको कितने मार्क्स लाने हैं, क्या करना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। देखिए सिर्फ कट ऑफ क्लियर करने से काम नहीं चलेगा, कट ऑफ से आपको 20 मार्क्स ज़्यादा लाना है ताकि कोई ना कोई आईआईटी मिले। टॉप के आईआईटी में जाना चाहते हो तो कट ऑफ से 30 मार्क्स एक्स्ट्रा लाना है आपको, ठीक है। और उसके साथ साथ देखिए अगर मैं बात करूँ तो कट ऑफ के मार्क्स में जो भी कट ऑफ का मार्क्स है 30 मार्क्स एक्स्ट्रा कैसे आएंगे, जब आप अपने सब्जेक्ट को अच्छे से क्लियर करेंगे। तो अगर IIT JAM की बात करूँ ना तो लीनियर अलजेब्रा एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। लीनियर अलजेब्रा में IIT JAM exam में आप देख सकते हैं 20 से 22 मार्क के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 20 से 22 मार्क के क्वेश्चन आपको IIT JAM exam में लीनियर अलजेब्रा के पूछे जाते हैं। तो अगर आप लीनियर अलजेब्रा में अच्छा स्कोर करते हैं, मान के चलिए 17-18 मार्क्स लाते हैं, तो आपका रैंक टॉप 100 में भी आ सकता है बाकी जगह से स्कोर करने के बाद। तो IIT JAM point of view से देखें तो लीनियर अलजेब्रा काफी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हमने क्या किया, complete linear algebra for IIT JAM student हमने एक प्रॉपर कोर्स आप लोगों के लिए फ्री कर दिया है। तो इस कोर्स में देखिए 50 घंटे का आपको लेक्चर दिया जाएगा, 50 आवर्स अप्रॉक्सीमेटली मैं कह रहा हूँ, 50 आवर्स का लेक्चर होगा। टोटल 24 लेक्चर्स हैं यहाँ पर, ठीक है। हर एक लेक्चर लगभग 2 घंटे का है और हर लेक्चर के बाद आपको उस लेक्चर से रिलेटेड 10 क्वेश्चन दिए गए हैं प्रैक्टिस के लिए, ताकि आप प्रैक्टिस कर सके, देख सके क्या आपका कॉन्सेप्ट सब सच में क्लियर हुआ या नहीं हुआ, कोई गड़बड़ तो नहीं है। तो अगर आप लोग IIT JAM exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, IIT JAM का एग्जाम देना चाहते हैं, तो आप लोगों को लीनियर अलजेब्रा का ये रिकॉर्डेड कोर्स बिल्कुल देखना चाहिए, जो कि कंप्लीटली आप लोगों के लिए फ्री कर दिया गया है। यहाँ पर हम जीरो लेवल से स्टार्ट करके हाई लेवल तक, मतलब एग्जाम लेवल तक गए हैं। अगर आपको लीनियर अलजेब्रा में कुछ भी नहीं आता तो भी आप देख सकते हैं, लीनियर अलजेब्रा में बहुत कुछ आता है तो भी आप देख सकते हैं। तो अगर आप लोग IIT JAM exam को टारगेट कर रहे हैं, आपका सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है, तो आप लोगों को ये लेक्चर सीरीज बिल्कुल देखना ही चाहिए। डेफिनेटली यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट फायदा मिलने वाला ही है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं ये लेक्चर आपको कहाँ पर मिलेगा, ये आपको मिलेगा IFAS कैप में। तो सिंपली आप क्या करें, प्ले स्टोर से IFAS कैप डाउनलोड करिए, अपने आप को रजिस्टर करिए। रजिस्टर करते वक्त आपसे एग्जाम पूछा जाएगा, तो एग्जाम आपको क्या सेलेक्ट करना है, IIT JAM mathematics exam select करना है और अपने आप को रजिस्टर करिए, वहां पर ये आपको मिलेगा। लर्न फ्री सेक्शन में जाइए, रिकॉर्डेड लेक्चर में। और मान लीजिए मिल फिर भी कोई दिक्कत होती है तो इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि कहाँ पर आपको मिलेगा, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं। और उसके साथ साथ किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है, previous year question paper solve करना बहुत जरूरी है। और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कैसे, क्वेश्चन एग्जाम लेवल के, तो ये आप लोगों को कहाँ पर मिलेंगे, ये भी आपको IFAS कैप में मिल जाएगा। IFAS कैप में रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, रैंकर्स की स्ट्रेटजी मिलेगी, नए क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कर सकते हो, टीचर हैंड आउट मिलेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2005 से लेकर 2024 तक के सारे पेपर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, पेपर एनालिसिस आपको मिल जाएगा, कट ऑफ मिल जाएगा। मतलब एग्जाम से रिलेटेड छोटी से बड़ी कोई भी जानकारी आप जानना चाहते हैं, सारी चीज आप लोगों को IFAS कैप में मिल जाएगा। कहीं भी यहाँ वहाँ भटकने की जरूरत नहीं है आपको। इसके साथ साथ टॉपिक वाइज टेस्ट मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, यूनिट वाइज टेस्ट मिलेंगे, ये सारी चीजें आप लोगों को वहां पर फ्री में दिया गया है ताकि आप पार्टिसिपेट करें, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें। और उसके साथ साथ जैसे 2024 है, 2023 है, 22 है, 21 है, तो इनके जो पेपर थे, जो एग्जाम हुआ था, उस पेपर को बिल्कुल एग्जाम के फॉर्मेट में टेस्ट में अपलोड कर दिया गया है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप 2023 का एग्जाम देते तो आपको कितना मार्क्स मिलता, चेक करना तो IFAS कैप में जाइए, बिल्कुल एग्जाम के फॉर्मेट में वहां पर अपलोड किया हुआ है, तो वहां पर भी आप लोग देख सकते हैं। तो अगर आप लोग IIT JAM के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो IFAS कैप नहीं डाउनलोड किया तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, तो डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर बहुत सारी चीजें आप लोगों के लिए है, जाइए और एंजॉय करिए। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही, थैंक यू सो मच।